हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का मेरे और आपके इस चैनल में। सो आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि अगर आप एक CScvle हैं, कॉमन सर्विस सेंटर संचालक हैं या फिर अगर एक इंडिविजुअल व्यक्ति हैं और अगर आप 2024 में आधार सेंटर ओपन करना चाहते हैं या फिर ओपन करने के लिए सोच रहे हैं तो आप लोग के पास Adhaar supervisor certificate होना ज़रूरी है। विदाउट Adhaar supervisor certificate के आप लोग आधार सेंटर के लिए ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन नहीं कर सकते हैं। सो इस वीडियो में आप लोग कंप्लीट प्रोसेस बताने वाले हैं कि आप लोग किस प्रकार से 2024 में Adhaar supervisor certificate के लिए ऑनलाइन अप्लाई करेंगे। अगर आप लोग Aadhaar supervisor certificate online apply करने का ट्राई किए होंगे तो आपको पता होगा कि 2024 में एक न्यू अपडेट आया है जिसमें से आपसे LMS certificate मांगा जा रहा है, जिसमें से आप लोग को बहुत सारे लोगों को पता नहीं कि LMS certificate होता क्या है और किस प्रकार से आप लोग LMS certificate के लिए ऑनलाइन अप्लाई करेंगे और किस प्रकार से आप लोग को LMS certificate मिलेगा। लेकिन इस वीडियो को कंप्लीट देखने के बाद आप लोग Adhaar supervisor certificate के लिए ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं और साथ में LMS certificate किस प्रकार से आपको मिलेगा इसके बारे में भी आप लोग जान पाएंगे। तो इसके लिए आप लोग इस वीडियो को ज़रूर एंड तक देखिएगा। सो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले छोटा सा रिक्वेस्ट करेंगे कि अगर आप लोग चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ में वीडियो को भी लाइक कर दीजिएगा। तो Aadhaar supervisor certificate online apply करने के लिए आप सभी लोगों को अपने ब्राउज़र में सर्च करना है Aadhaar supervisor certificate apply online. जैसे ही लिखकर आप लोग सर्च करेंगे फर्स्ट लिंक के ऑप्शन में क्लिक करना है U I D dot N S C I T exams dot com. इसके ऊपर आप लोग जैसे ही क्लिक करेंगे तो एन एस सी आई टी का ऑफिशियल वेबसाइट ओपन हो जाएगा। सबसे पहले आप सभी लोग को यहाँ पर से अपना एक यूज़र आईडी और पासवर्ड क्रिएट करना होगा। अगर आप लोग पहले से ही अपना यूज़र आईडी और पासवर्ड क्रिएट कर रखें देन आप लोग यहाँ पर से यूज़र आईडी और पासवर्ड इंटर करके साइन इन कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आप लोग फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो सबसे पहले अपना एक यूज़र आईडी पासवर्ड क्रिएट करेंगे, जिसके लिए क्रिएट न्यू यूज़र इसके ऊपर क्लिक करेंगे। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद आप लोग यहाँ पर से अपने आधार कार्ड का एक्सएमएल फाइल को अपलोड करेंगे और जो भी एक्सएमएल फाइल का शेयर कोड होता है उसे आप लोग यहाँ पर से इंटर करके एक्सट्रैक्ट करेंगे। तो चलिए बात करते हैं कि आप लोग किस प्रकार से अपने आधार कार्ड का एक्सएमएल फाइल को डाउनलोड करेंगे। आधार कार्ड का एक्सएमएल फाइल डाउनलोड करने के लिए आप सभी लोग को my Aadhaar dot U I D dot G O V dot I N पर आ जाना है। आने के बाद आप सभी लोग को लॉगिन करना है। लॉगिन करने के लिए लॉगिन के ऑप्शन में क्लिक करना है। देन यहाँ पर से जो भी आपका आधार कार्ड नंबर है उसे इंटर करेंगे। उसके बाद दिए गए कैप्चा को फिल करेंगे। उसके बाद लॉगिन विथ ओटीपी के ऑप्शन में क्लिक करेंगे। उसके बाद आपके रजिस्टर मोबाइल नंबर में एक ओटीपी सेंड कर दिया जाएगा। उस ओटीपी को आप यहां पर से इंटर करेंगे। उसके बाद लॉगिन के ऑप्शन में क्लिक करेंगे। लॉगिन के ऑप्शन में क्लिक करते ही आप लॉगिन सक्सेसफुली हो जाएंगे। उसके बाद स्क्रॉल करके नीचे आएंगे तो यहाँ पर से आप लोग को देखने के लिए मिलेगा ऑफलाइन ई के वाई सी, इसके ऊपर आप क्लिक करेंगे।
इसके ऊपर क्लिक करते ही आप लोग यहाँ पर से एक फोर डिजिट का शेयर कोड क्रिएट करेंगे, जो कि आप लोग यहाँ पर जब भी आप फाइल को अपलोड करेंगे यही शेयर कोड आप लोग को इंटर करना होगा। उसके बाद डाउनलोड के ऑप्शन में क्लिक करेंगे। डाउनलोड के ऑप्शन में क्लिक करते ही आपका आधार कार्ड का एक्सएमएल फाइल डाउनलोड हो जाएगा। उसके बाद आप लोग को यहाँ पर से अपना आधार कार्ड का जो एक्सएमएल फाइल है उसे अपलोड करना है, जिसके लिए चूज फाइल के ऑप्शन में क्लिक करेंगे और अपना एक्सएमएल फाइल को अपलोड करेंगे। अपलोड करने के बाद आप अपलोड के ऑप्शन में क्लिक करेंगे तो जो आपका एक्सएमएल फाइल है वो अपलोड सक्सेसफुली हो जाएगा। उसके बाद आप ओके के ऑप्शन में क्लिक करेंगे। आपने जो भी फोर डिजिट का शेयर कोड क्रिएट किए थे उस शेयर कोड को आप इंटर करेंगे। उसके बाद एक्सट्रैक्ट के ऑप्शन में क्लिक करेंगे। एक्सट्रैक्ट के ऑप्शन में क्लिक करने के बाद आपका जो भी एक्सएमएल फाइल है वो एक्सट्रैक्ट सक्सेसफुली हो जाएगा। उसके बाद आप ओके के ऑप्शन में क्लिक करेंगे। ओके के ऑप्शन में क्लिक करने के बाद आप लोग यहाँ पर से अपना मोबाइल नंबर को इंटर करेंगे, जो कि आधार कार्ड से रजिस्टर है। मोबाइल नंबर इंटर करने के बाद आप वैलिडेट करेंगे। उसके बाद आप लोग सेंड ओटीपी के ऑप्शन में क्लिक करेंगे और अपना ओटीपी यहाँ पर से इंटर करेंगे और वेरीफाई के ऑप्शन में क्लिक करेंगे। उसके बाद आप लोग सबमिट के ऑप्शन में क्लिक करेंगे तो यहाँ पर से आपका रजिस्ट्रेशन कंप्लीट हो जाता है। उसके बाद आप लोग को आपके मोबाइल नंबर में एक यूज़र आईडी और पासवर्ड को सेंड कर दिया जाता है। यूज़र आईडी और पासवर्ड आपके मोबाइल में मिलने के बाद आप लोग यहाँ पर से अपना यूज़र आईडी और पासवर्ड को इंटर करेंगे। उसके बाद आप लोग साइन इन के ऑप्शन में क्लिक करेंगे। साइन इन के ऑप्शन में क्लिक करने के बाद आप लोग यहाँ पर से अपना एजुकेशन certificate को अपलोड करेंगे। एजुकेशन certificate अपलोड करने के बाद आप लोग यहाँ पर से जो भी रजिस्टर्ड डिटेल है उसे सेलेक्ट करेंगे कि आप लोग किसके माध्यम से आधार सेंटर ले रहे हैं, लाइक जैसे कि सीएससी या फिर कोई भी अदर बैंक के थ्रू से, तो उसे आप यहाँ पर से सेलेक्ट करेंगे। अगर आप लोग सीएससी के माध्यम से ले रहे हैं तो जो भी आपका ऑथराइजेशन लेटर मिला होगा उसे आप लोग यहाँ पर से अपलोड करेंगे। कुछ इस प्रकार से आपको आपका ऑथराइजेशन लेटर मिला होगा, जिसे आप लोग यहाँ पर से ब्राउज के ऑप्शन में क्लिक करके आप लोग अपना ऑथराइजेशन लेटर को अपलोड करेंगे। उसके बाद आप लोग स्क्रॉल करके नीचे आएंगे तो यहाँ पर से आप लोग अपना जो भी LMS डिटेल है उसे फिल करेंगे। डिटेल को फिल करने के बाद आपका Adhaar supervisor certificate के लिए रजिस्ट्रेशन कंप्लीट हो जाता है, जिसके बाद आप लोग को एग्जामिनेशन फ़ी पेमेंट कर लेना है। एग्जामिनेशन फ़ी पेमेंट करने के बाद आप लोग एग्जामिनेशन सेंटर को सिलेक्ट करेंगे। उसके बाद आप लोग एक अपॉइंटमेंट को बुक करेंगे कि आप कौन से डेट को एग्ज़ाम देना चाहते हैं। उसके बाद उस डेट को जाके आप लोग अपना Adhaar supervisor certificate के लिए एग्ज़ाम को क्लियर कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पर जो मोस्ट इंपॉर्टेंट आप लोग को दिक्कत आ रहा है कि बेसिकली LMS डिटेल आने की आप लोग को LMS certificate मिलेगा कैसे और किस प्रकार से आप लोग LMS certificate के लिए ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। तो इसके लिए हमने NSEIT का जो एम्प्लॉय है उसके माध्यम से हमने कॉल के थ्रू से बात की है, जो कि मेरे पास कॉल रिकॉर्डिंग है। तो सबसे पहले आप लोग कॉल रिकॉर्डिंग सुन लें।
Hello.
Hello good morning sir.
हाँ बोलिए क्या जानकारी चाहिए?
सर जानकारी ये चाहिए कि जब आधार एग्ज़ाम के लिए रजिस्ट्रेशन कर रहे हैं तो वहाँ पे एक डिटेल्स डालने को मिल रहा है LMS certificate सर क्या होता है?
हाँ।
आप कैंडिडेट बोल रहे हो या एजेंसी से बात कर रहे हो सर?
सर मैं एक इंडिविजुअल पर्सन बोल रहा हूँ।
इसके लिए आपको एजेंसी सबसे पहले ढूंढनी है। आप आपको पास ऑथराइजेशन लेटर है?
हाँ सी एस सी थ्रू मिला हुआ है मुझे ऑथराइज लेटर।
हाँ तो जो LMS ट्रेनिंग है ना जो आपकी एजेंसी करा के देगी जहाँ से आपने ऑथराइजेशन लेटर लिया है वहाँ पे आप कांटेक्ट कीजिए आपका ट्रेनिंग हो जाएगा सर वहाँ पे बात कीजिए आप।
ओह LMS certificate यानी ट्रेनिंग दे करके जो एजेंसी से हम ऑथराइज लेटर लेंगे।
हाँ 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 आगे प्रोसीड करिए आप। हाँ आगे प्रोसीड करिए एजेंसी आपको ट्रेनिंग करवा देगी।
जी जी जी। ओहो ये मतलब है ना। ठीक है सर यही जानकारी चाहिए था।
हाँ।
Thank you so much.
धन्यवाद thank you thank you.
तो कॉल रिकॉर्डिंग सुनने के बाद आप समझ गए होंगे कि LMS certificate बेसिकली होता क्या है और आप लोगों को किस प्रकार से LMS certificate मिलेगा। आप सभी को बता दें कि अगर और भी डिटेल में जानना चाहते हैं तो आप सभी को बता दें कि LMS certificate learning management system certificate है, जो कि आप लोग को जिस भी कंपनी के थ्रू से या सीएससी के थ्रू से आप लोग आधार सेंटर ले रहे हैं, जहां पर से आप लोग को ऑथराइजेशन लेटर मिल रहा है, उसी के थ्रू से अब आप लोग को एक ट्रेनिंग दिया जाएगा जिसे LMS बोला जाता है। LMS ट्रेनिंग देने के बाद उन्हीं के माध्यम से आपको अब LMS certificate प्रोवाइड करवाया जाएगा और साथ में LMS आईडी भी प्रोवाइड किया जाएगा, जिसके बाद आप लोग Adhaar supervisor certificate के लिए रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। तो चलिए आप लोग को दिखाते हैं कि कौन-कौन कंपनी के थ्रू से आप लोग ऑथराइजेशन लेटर के साथ-साथ अब आप लोग LMS certificate भी ले सकते हैं। तो LMS certificate लेने के लिए आप सभी लोग को आ जाना है यूआईडी के ऑफिशियल वेबसाइट पे। इसका लिंक आप लोग को वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, या फिर आप लोग डायरेक्टली सर्च कर सकते हैं U I D dot G O V dot I N. जैसे लिखकर सर्च करेंगे उसके बाद आप लोग को इनरोलमेंट के ऑप्शन में क्लिक कर देना है। इनरोलमेंट के ऑप्शन में क्लिक करने के बाद आप लोग यहाँ पर से दो एजेंसी के थ्रू से अब आप लोग ऑथराइजेशन लेटर के साथ साथ LMS certificate को भी ले सकते हैं। फर्स्ट आ जाता है बाय रजिस्ट्रार, यानी कि आप लोग अपने डिस्ट्रिक्ट के रजिस्ट्रार के थ्रू से अब आप लोग LMS certificate को ले सकते हैं। इसके अलावा आ जाता है बाय इनरोलमेंट एजेंसी, लाइक जैसे कि सीएससी के अलावा और भी ऐसे प्राइवेट बैंक और साथ में कुछ ऐसे कंपनियां होती है जो यूआईडी से टाइप करके आप लोग को आधार सेंटर प्रोवाइड करवाती है, तो उसके माध्यम से ऑथराइजेशन लेटर को दिया जाता है। तो अब उन लोग के माध्यम से LMS certificate को भी प्रोवाइड करवाया जा रहा है, जिससे आप लोग को सीएससी के अलावा और भी ऐसे प्राइवेट बैंक और साथ में ऐसे कंपनी से कांटेक्ट करना है जो कि ऑथराइजेशन लेटर प्रोवाइड करवाते हैं, तो उन्हीं के माध्यम से अब आपको LMS certificate को भी दिया जाएगा। तो यहाँ पर आप लोग इनरोलमेंट एजेंसी में देखेंगे तो बहुत सारे बैंक और एजेंसी का नेम आप लोग को देखने के लिए मिल जाएगा। इसके अलावा यहाँ पर से रजिस्ट्रार के ऑप्शन में क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप लोग को बहुत सारे ऐसे जो कि रजिस्ट्रार है जिसका लिस्ट आप लोग को देखने के लिए मिल जाएगा। तो आप लोग को LMS certificate लेने के लिए आप लोग को बाय रजिस्ट्रार या फिर आप लोग को इनरोलमेंट एजेंसी से कांटेक्ट करना है।
इसी के माध्यम से आपको ऑथराइजेशन लेटर के साथ साथ आपको यहाँ पर से LMS certificate को भी प्रोवाइड करवाया जाएगा। सो इस वीडियो में आपने देखे कि आप लोग किस प्रकार से Adhaar supervisor certificate के लिए online apply कर सकते हैं और साथ में हमने बताया कि LMS certificate होता क्या है और आप लोग किस प्रकार से LMS certificate को ले सकते हैं। इसके अलावा अगर आप लोग LMS certificate से रिगार्डिंग कोई भी डाउट होता है तो नीचे कमेंट करके ज़रूर बताएं। बाकी इस वीडियो में इतने, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए बाय।